इस नमस्कार प्रणाम आप लोग कैसे हो मेरे दोस्त मेरे भाई और मेरे चाहने वाले बिहार के युवा नौजवान साथी जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ आप लोग कैसे हो अगर अच्छे हो तो आज की क्लास को स्टार्ट कर दिया जाए नोलेट नौबैट बस इतना ह आप लोग को कि जितने लोग चैनल पर नए हैं अगर विडियो को विडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करना सब्सक्राइब करना है और अपने दोस्तों को क्या करना सेर करना और कोशिश करना वीडियो को शुरु से अंतक देखने के लिए क्यूंकि आज का सेशन संक्या को 10% कम किया जाता है और परिनाम संक्या को फिर 20% कम किया जाता है देखिए पहले आप उस संक्या को 10% कम किये फिर जो आया उसको 20% कम कर दिये तो यह काम क्या चल रही है लगातार तो जब कभी कोई काम लगातार चलती है ना तो वहां पर क्या काम करती है तो वहां पर एक रूल काम करती है क्या काम करती है करूल काम करती है जिसे हम लोग बोलते हैं सक्सेसिव तो यहां पर हम लें सक्सेसिव का रूल लगा देंगे और इस को सन को बरवाद कर देंगे तो बोलता है तो आंत म कमी का प्रतिसत क्या होगा देखिए कितना कम कर रा जाधा करने से पहले लींग कुछ होगा औरенного करने कि टैप करके बताओ किसी भी चीज को तुम बढ़ाते हो या घटाते हो तो बढ़ाने और घटाने से पहले भी तो कुछ रही होगी तभी तो तुम बढ़ा रहे हो तभी तो तुम घटा रहे हो यस बिलकुल होगी तो आईए तो जो सुरू में होगा उसे हम लोग बोलेंगे इनिसियल जो बढ़ किये इसका मतलग कितना होता है एक बटा 10 यानि सुरू में अगर 10 होगा तो आज एक क्या हो जाएगी कम तो आज की मान कितना हो जाएगी 9 ठीक है न फिर आपने क्या किया कि 20% कम कर दिया तो 20% का मतलब होता है 20 बटा 100 यानि कि एक बटा 5 यानि कि शुरू में अगर 5 होगा तो आप आझ दें फिर से कम कर दिया आज कितने हो जाएंगे चार हो जाएं और अरहांअ किसे सगसेशी में क्या करते हैं गुना करते हैं गहत्रिफ आजागा पचास और इतर आंजागा 36 यानि इस परकार वह संक्या सुरू में कितनी थी 50 तो इस परकार घटकर कितनी हो जाी 36 तो उसमें कितने की कम धी आ गई आप बो किशता कि कम यह 25 से जबाब किस में देनी है तो आपका जवाब आएगा सब्सक्रासमें तो ौसे गुना कर देतती हैं इस परकार से जब करोगे मेरे मीत्र तो आपका राइट अंसर निकल कर आ जाएगा तो 50 से कित्ते बार में काटेंगे दो बार में काउधा को 2 से गुना करेंगे तो 28% आपका आ जाएगा यानि इस परकार है ना उस संक्या में कुल मिलाकर 28% की कमी आ जाएगी तो आंत में कमी का प्रतिसत क्या होगा तो आपका राइट अंसर हो जागा 28% इसको हम लोग इस तरीका से भी बना सकते देखो पहली बार कमी हुआ बाद में भी कमी हुआ तो आंतता हो इसकी क्या होगी कभी बिर्दी तो होगी नहीं तो डिक्रिमेंट की अगर प्रसेंट निकालनी है तो कुछ ने करना है इसको मालो हम लोग इसको माल लेते हैं X इसको माल लेते हैं क्या बाई तो आप इसको ऐसे भी कर सकते थे X पलस Y माइनस X इंटू Y अपन के क्या 100 ऐसा करने से भी आपका अंसर आ जाएगा देखिए X कमान था 10 Y कमान है 20 माइनस यहां पर यह रहा 20 यह रहा 10 और डिवाइड करोगे 100 से तो यह वाला 0 से यह वाला 0 से यह वाला 0 खत्तब तो इधर हो गिया 20 और 10 30 और इधर में 2 प्रसेंट तो यह आपका राइट अंसर निकल क्या गिया तो यह इस्तेमाल यह वाला तरीका वहां इस्तेमाल करना जहां पर परसेंटेज गोल गोल दिया हो जैसे 10 परसेंट 20 परसेंट 30 परसेंट 40 परसेंट इस तरह का दे तो गोल गोल है तो बनाओगे लेकिन यह जो तर लोगे तो सबसे बड़का वदा हतियार माइंड में सेट करूक जब किसी वैलियू में अगर लगातार बिढ़ी होगी या लगातार कमीहोगी या पहले से या घटने से पहले भी कुछ ना कुछ रही होगी तो जो रही होगी इसे क्या बोलेंगे इनिसियल और जो बढ़कर या घटकर हो जाएगा उससे हम लोग बोलेंगे इस परकार ऐसा करने से आपका इस कोशन का राइट अंसर ऑप्सन नंबर डी आ गया चलिए आगे बढ़ते हैं कोशन नंबर 34 में क्या बोला गया है कि यदि किसकी किताब का मुल्य पहले 25 परसेंट घटाया जाता है तो 25 परसेंट का मतलब कितना होगा 25 बटे का सो काटो गया आएगा एक बटा चार तो घटाने से पहले भी ये जो किताब है ये जो किताब है मेरे दोस्त इसका मुल्य पहले भी कुछ होगा तो पहले को बोलेंगे इनिसियल और अगर घट गिया या बढ़ गिया उसके बाद भी कुछ होगा इसे बोलेंगे फाइनल तो 25 परसेंट का मतलब कितना होता है पचीस परसेंट का मतलब होता है एक बटा चार यारी उस किताब का मुल पहले कितना था चार था और पचीस परसेंट क्या किया गया घटाया गया तो घटाने का मन कितना होगा एक तो चार में से एक गया तो कितना हो गया पहली बार की कंडिश थिर क्या बोल रहा है फिर बीस परfar Mexican क्या किया जाता है बढ़ा दिया जाता है तो बीस परसेंट का मतलब कितना होगा अगर बीज परसेंट जब तुम बढ़ाओगे तो made 250 फिक Yun Excellent यानि वह सुरू में था कितना पांच और तुमने क्या किया बीस परसेंट उसको क्या कर दिया बढ़ा दिया तो बढ़ा दोगे तो क्या हो जागा जोड़ दो तो पांच और एक छे हो जाएगा कि तो बसकुछ ने करना है और लगा दो पानी में और बनादू मिध तुफानी में तो पांच को चार से गुना करो 20 के को 3 से गुना करो 18 तो तुम देखो वह सुरू में कितना था 20 आज कितनी की बौलोग जवर दो की ना सो तो कितना परसंट की कमी होगए तो से गुना कर दो ऐसा करने से आपका जवाब परसंट में आजाएगा अगर अब कड़ता है काट देना है है तो बचा कितना है दस परसंट की क्या हो यह कमी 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 में लिखते sevky रोगा वह आपका होगा 10% की कमी आप्शन नमबर यह बीड़ी दर्राइट अंसर आप इस बोलो कमेंट करके बताओ कि क्या तुम्हें समझ में आ रही है की नहीं मेरे दोस्त मेरे भाई और मेरे प्यारे बच्चे पिर दोस्त जो बिहारी दोस्त है जल्दी-जल्दी कमेंट क पार कर देंगे और बिहार का जितना एक्जाम है उसको बेटा एकदम रूड़ पर बरवाद कर देंगे यह मैरी बादा कि मैं प्रहता हूं तुम्हें पहले से ज्यादा कि अना आई यह कोश्तन नमर 35 लिखा है कि अगला हिंदी पर पढ़ते हैं यदि एक सहर की जनसंख्या जनसंख्या और ऐह 10% प्रती वर्स बढ़ती है तो तीन वर्श के बाद तो सहर की सहर कि जनसंख्या होगा देखो लुकाद और यह पता चल गिया कि वह दस परसेंट के रेट से एक साल बढ़ रही है तो तीन साल के बाद उसकी सहर की जन संख्या क्या होगी तो आप लोग सभी का अंसर होगा इसर चौश्ट हजा से तो ज्यादा ही होगा लेकिन कितना होगा यह निकाल के आपको बताना है बताओ दस परसेंट बढ़ रही है तो बढ़ने से पहले भी उस सहर की जन संख्या होगी तो जो होगी उसे क्या वो लेंगे इनिसियल और बढ़के लास्ट में कुछ होगा उसे वो लेंगे फाइनल दस परसेंट बढ़ रही है तो पहला साल क्या होगा तो पहला साल दस परसेंट का मतलब होता है बिटा दस बटे सो काटोगे तो आएगा एक बटा दस यानि पहला साल अगर दस था तो एक बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा 11 होगा यह हुआ पहली साल की बात दुसरा साल का भी यही होगा क्यूंकि 10% की रेट से प्रतीव वर्स बढ़ रहा है तो दुसरा साल भी क्या करोगे दूसरा साल में यही 10 और 11 लिखोगे तिसरा साल का भी रेट यही है यही 10 और 11 लिखोगे पस अब कुछ ने करना है अब गुना कर दो इन सबों को क्या करो गुना फिर इन सबों को क्या कर दो गुना तो दस को तीन बार गुना करोगे तो आएगा हज्यार और 11 को तीन से गुना कर तीन बार गुना करोगे तो वन तरी तरी वन आएगा अब बताओ शुरू में उस सहर की जनसंख्या कितनी दीखा रही है कितना दे रहा है चौुनल तो तुमицյ क्या बोलोगे कि सधी attitude एक रुंचार कमान ум देुंख देरखाई छौ salsa of the देर 14 तो एक कमान क्या होगा टीन जीरू को कट दो एक का जो मान होगा वह क्या हो जाइए एक कमान क्या हो जाने का चौ sleepy के ऑज क्छिपित कि आ 1331 तो एक कमान चौन सट तो 123-31 कमान कितना तो 1331 internet इसा कट करोगे दो एक गुना चार यानि कि दार या इसा करने से जब 4 को एक से गुना करोगे तो चार वनेगा यानि की इकषाय होना चाहिए इकाई यंग चार यहां नहीं है इकाई यंग चार यहां नहीं है इकाई यंग चार यहां नहीं है इसका मतलब अंसर क्या होगा option number B यानि इसको जब गुना करोगे तो आएगा 85 85 184 यह आपकी उस सहर की जन संक्या होगी तीन साल के बाद तो इस तरीका से इस कोस्टन को बनाओगे वेटा तो बिहार पुलिस नहीं सेंट्रल सेजियल भी निगल जाएगा ठीक है अरह ठीक है कि नहीं समझा तुम की नहीं बताओ यह कमेंट करके बताओ अगला लेते हैं कि यह देखे क्या लिखा हुआ है कि यदि किसी वर्ग की भुजा पीस परसेंट बढ़ाई जाती है तो उसका छेत्रफल कितना बढ़ जाएगा इस टाप की कोस्टन बिहार पुलीस बिहार दोरोगा बिहार एससी में बहुत वार पुछा हुआ है पीस परसे बढ़ा रहे हो भुजा बढ़ने से भी पहले तो कुछ होगा तो पहले यह बताओ कि बीस परसेंट का मतलब क्या होता है तो बीस परसेंट का मतलब होता है बीस बटे का सो यानि अगर पहले भुजा पांच थी और बीस परसेंट बढ़ाऊगे तो कितना बढ़ेगा एक क् थी और आज एक बढङ जाएगी तो भुजा कितनी हो जाएगी यह थी पहला और यह है आज का पाद किसकी की भूजा की को तो भूजा हमें पता चल गिया की पहले 5 था और आज कितना हो गया है यह मैं बताने उसके 6 थरफ़ल में कितना बढ़ जाएगा तो वर्ग की पुज़ कर दो आज की यह फोगता है तो भूज़ा का स्कोएर तो पहले का भूज़ा है 5 इसका क्या कर दो आस्कोर आज की भूज़ा है च्रे तो इसका कर दो 11 बढ़ गिया हम बोलेंगे कहां से बढ़ गिया तो आपका जवाब होगा 25 से बढ़ गिया तो ये 25 से बढ़ categorized बढ़ा तो आप बोलोगे सर तो से गुणा कर दिजिये तो आपको पता चल ज़गा पर 25 सेंट में कितना बढ़ा वर्ग का जो चेतरफल है उसमें 44 परसेंट की ब्रिदी हो जाएगी इस कोस्टन को ऐसे भी बना सकते हो कैसे बनाओगे यह समझो इंक्रीमेंट निकालना है लिए ना कि चेतरफल में कितने की ब्रिदी हो गया तो टू गुना इसको मालो एकस टू गुना एकस पलस एकस अस्क्वाएर वाई और यह ऐसा करने से भी आपका अनसर आ जाएगा अब बताओ यह 2 रहा, x कमान कितना है, x कमान है 20, तो यह रहा 20, पलस, यह क्या हो जागा, 20 का क्या, square, डिवाइड कर दो 100 से, ऐसा करने से आपका अंसर आ जाएगा, तो अब बताओ 20 दूना, 40, पलस, 20 का square, 400, 400 का 100 से काटो कितना है गा, 4, तो यह रहा 4, और जोड दोगे तो आ जाएगा, 44%, तो इस परकार से भी आपका अंसर आ जाएगा, तो यह निकल गया, बिर्धी, कि बिर्धी कितने की होगी, तो छेतरफल में बिर्धी कितने का हो जाएगा, 44% का, तो एक बार कमेंट करके बताओ कि क्या तुम्हें किलियर समझ में आ रही है कि नहीं, यह दे उसके छेतरफल में कितने परतिसत की बिर्धी होगी, तो अभी लिखवाया था ना, क्या लिखवाया था, तू गुना एक्स पलस, एक्स असक्वायर वाई, हंड्रेड, तो यह टू हो गया, एक्स के जगा, दस पुट कर दो, यह हो जाएगा, दस का स्क्वायर, और नीचे परसेंट की, कहां पर दिख रहा है, तो आप लोग बोलोगे, तर एक इस परसेंट तो दीखी ने रहा है, मुझे, यानि कि, ऑप्सन में क्या है, एरर है, अप्सन में एरर है मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे चाने वाले, ऐसा करते हैं, लोग ना, इसको 21 बना देते हैं, या परसेंट की, ब्रिधी कर दी जाती है, बेलन यह देखिए, बेलन ऐसा होता है, कैसा होता है, ऐसा, यह आपका बेलन होता है, इसी को बोलते हैं, बेलन, और यह जो होता, यही को बोलते हैं, रेडियस, तो रेडियस में बोल रहा है कि 25 परसेंट की क्या करेंगे, ब्रिधी, तो उसकी चौराई में कितने परतिस्त की कमी की जानी चाहिए ताकि बेलन का आईतन समान रहे तो इसकी जो उचाई है यह है क्या हमारा उचाई तो भाई बेलन की जो त्रिज्या है जो रेडिया से उसको तुम क्या कर रहे हो बढ़ा रहे हो तो बोलता है उच्छाई जो है ना उच्छाई जो हाइट इसको कितना कम करेंगे कि आईतन में कोई परभाव ना पड़े तो भाई यह चलिए समझते हैं आईए जरा सा समझते हैं तो यहां पर हम लोग बात करते हैं रेडियस की तो यह रहा पहले और यह रहा आज की यानि की फाइनल बात हो रही है रेडियस की तो रेडियस में बिर्दी हो गया है पचीस परसेंट का पचीस परसेंट का मतलब होता है पचीस बटे सौ काटोगे तो आएगा एक बटाएच चार यानी कि शुरू का अगर रेडियस चार था तो आज बढ़ जाएगा एक तो हो जाएगा आज तना पांच कि यह हो गया रेडियस का क्या अनुपात में हम लोग सिखते हैं क्या तो बेलन का जो आइतन होता है फाई आर इतना बड़ा बेलन रहे चाहे तुम इतना चोटा बेलन की बात करो इतना बड़ा बेलन रहे चाहे इतना चोटा बेलन की बात करो इसका भी आयतन लिखोगे तो यही फर्मूला लिखोगे और इसका भी आयतन निकालोगे तो फिर तुम यही फर्मूला लिखोगे तो मेरे द नहीं मिलेगा क्योंकि पाई एक कॉंस्टेंट टॉर्म है तो ऐसे कोस्टन का जवाब बीदा पाई का दो या पाई के साथ दो आपका राइट अंसर आएगा अब बताओ अब बताओ मेरे दोस्ट कि आईतन क्या है समान आईतन बरावर होता है पाई आर स्क्वाइर एच और आईतन में नोचंज चाहिए आईतन में क्या चाहिए नोचंज नोचंज चाहिए इसका मतलब है क्या कि रेडियस अगर बढ़ेगा तो हाइट क्या होगी ृद्वर्टिय İ elder बढ़ रहाए तो हाइट क्या होगी कमेंस लेकिन हाइड जो कमेंगी दिा लौं इतिवर पुर्परोसरे तो क्या कर देना है इसका स्कुओरिर के जाएगी यहां पर 25 और चार का स्कॉर सुलाई है सुला यहां पर आ जाएगी तो यह जो हो जाएगी वह हाइट का नुपात हो जाएगी इसकी हाइट का क्यों किऊंकि आई तन बरावर होता है मेरे दोस्त सफाई आर अस्क्वाइर एच आइतन में कोई चेंज नहीं करोगे तो बताओ रेडियस अगर बढ़ेगा तो हाइट क्या होगी अगर यह बढ़ेगा तो यह घटेगा और अगर यह बढ़े रहा है तो यह घटेगा क्योंकि दोनों किसमें है मल्टिप्लाइ में जब कभी भी किसी चीज का रिजल्ट अगर मल्टिप्लाइ से आता हो और उस चीज को में कोई बदलाव नहीं चाहते हो तो अगर एक बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा यह बढ़ेगा तो यह घटेगा यह बढ़ेगा तो यह को रेडियस का उल्टा कर दो यह पांच तो आका स्कॉयर होजएगा यह चार तो स्क О' Yeah हो जाएगा मुझे बता अधन क्या होता है यहां कि आपको आर स्कॉयरा कंद्द कितना हो जागा सुल्ल यहां पर rs² कमन कितना होगा 25 अपचीस अच्छा पाईस से तुम्हें कोई मतलब नहीं है तो भाई हम यहां निकाल लेंगे हम निकालेंगे हाँ बर्या पर रस्क्वायर एच लिकालो तो सुल्ला कुना 25 कितना होगा 400 और यहां पर 25 गुना щुला कितना होगा चार सो देख लो यह Satan जैंकी नहीं ऐसा मेरे दोस्त है उठाइब कितने की कमी होई तो हाइट पहले था 25 आज हई और तोय है हाइट में कमी कितने किक क्यी नहीं से काहां से भाइटो पश्यू परसेंट कमी हो गई तो से गुना कर दो तो पचीस से काटो कितने बार में चार बार में तो नो चौका अत्तीस परसेंट यानि उसके हाइट में अत्तीस परसेंट की कमी करने होगी यानि ऑप्सन नमबर एब बीदा राइट अंसर अब इस कोश्चन तो मेरे दोस्त मिलते हैं अगली क्लास में तब तक के लिए थैंक यू बबाएँ